बात करते हैं रतलाम की जहां जिले के बांगरोद ग्राम पंचायत में सरपंच चुनाओं के विजई उम्मीदवार के जुलूस में बंदूख से फाइरिंग की गई है विज़ जुरूस में हर्स फाइरिंग का मामला सामने आने के बाद अब रतलाम पुलिस हरकत में आई है नामली थाना पुलिस के साथ वरिष्ट अधिकारी भी गाउं पहुचे हैं दरसल सुक्रवार को संपन हुए तीसरे चरण के पंचाच चुनाओं में बांगरोध ग्राम पंचाथ में राकेश व्यास सरपंच पद का चुनाओं जीते हैं उनके विज़े जुलूस में मौझूद दो लोगों ने हर्स फाइरिंग कर दी है जिसके बाद आप बांगरोध चौकी और नामली थाना पुलिस की टीम के साथ वरिष्ट पुलिच अधिकारी भी गाउं पहुचे हैं और वाइरल वीडियो के आधार पर फाइरिंग करने वालों की धर पकड़ और हतियार जब्त करने की कारेवाही की है रतलाम जिले में वर्तमान में 33 पंचाच चुनाओ और नगरी निकाच चुनाओ की आचार सहीता प्रभावसील है चुनाओ आयोक के निर्देसों के अनुसार जिले के समस्त लाइसेंसी हतियार धारकों के अपने हतियार संबंदित पुलिस थाने में बिधिवत जमा करवाने होते हैं जिसके डिये रतलाम पुलिस ने बकाइदा प्रतेक लाइसेंसी हतियार धारक से संपर्ग अगर हतियार जमा करवाने का दावा किया था। लेकिन रतलाम पुलिस के उस दावे की हवा तम निकल गई जब बांगरोद ग्राम पंचायत में चुनाव जीते हुए सरपंच प्रत्यासी राकेश ब्यास के विज़ा जलूस में जम कर हर से फाइरिंग की गई। जलूस में हर से फाइरिंग करने वाले ब्यक्ति आर्मी से रिटायर जवान बताये जा रहे हैं। हमारे यहां मिल रहा है आयशमान भारत निरामय योजना का लाब। आयशमान जन आरों के योजना के तहत सभी प्रकार के मेडिकलेम की सुविधा उपलप्त है। हमारे यहां लेजर कैंसर, अस्थी रोग, एंडोस्कोपी, लेपरोस्कोपी एवं प्रसूती रोग का अनुभवी चिकित्सकों के द्वारा उप्चार किया जाता है कैंसर के इलाज एवं ओपरेशन अवरीवा के नैशनल अस्पिताल में उपलब्ध है नैशनल हॉस्पितल के संचालर डॉक्टर अखिलेज पतेल के द्वारा उपलब्ध करवाई जा रही हैं सभी सुविधाय आइसमान से संबंदित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करें मोबाइल नंबर 9691288560 पर या फिर संपर्क करें 7566831551 पर हमारा पता है नैशनल हॉस्पितल समानतिराहा रिवा संपर्क करें 07662359974 पर या फिर संपर्क करें 860028859900 पर